समाजवादी पार्टी के संरक्षण मुलायम सिंह यादव मैनपुरी से चुनाव लड़ रहे हैं। नामांकन भरा जा चुका है और इस दौरान उन्होंने अपनी संपत्ति की जानकारी दी है। उनके द्वारा जो जानकारी दी गई उनके अनुसार 16.52 करोड़ रुपए की चल अचल संपत्ति है उनके पास। वहीं उनकी पत्नी साधना यादव के पास 5 करोड़ 6 लाख से ज्यादा की संपत्ति है, जिसमें साढ़े सात किलो सोने के गहने भी शामिल हैं, जिनकी वर्तमान कीमत दो करोड़ के लगभग है। आपको बता दें कि उन्होंने ये भी बताया है कि मुलायम सिंह यादव अपने बेटे अखिलेश यादव के कर्जदार हैं। उन्होंने कर्जा लिया हुआ है अखिलेश से। तो उन्होंने अखिलेश से कितने का कर्जा लिया हुआ है? दो करोड़ तेरह लाख अस्सी हजार रुपए की कर्ज की बात उन्होंने इस दौरान अपने हलफनामे में बताई है। मुलायम के पास एक करोड़ छत्तीस लाख की रकम है, जबकि उनकी पत्नी के पास दो करोड़ और नब्बे लाख के लगभग रकम है, संपत्ति है, चल संपत्ति। शपथ पत्र में मुलायम सिंह के पास 16 करोड़ बावन लाख रुपए की चल और अचल संपत्ति की जानकारी दी गई है। शपथ पत्र में मुलायम सिंह ने वित्तीय वर्ष 2017-18 में 32 लाख रुपए की कुल आय बताई है। वहीं पत्नी की आय 25 लाख रुपए के लगभग बताई गई है। अचल संपत्ति के रूप में मुलायम सिंह ने एक करोड़ छत्तीस लाख है। उनकी पत्नी साधना के पास भी बताया गया है। मुलायम के पास 16 लाख रुपए हैं जो नगद हैं और मुलायम के पास पांच बैंक खाते हैं, जिसमें से इटावा की बैंक, बैंक ऑफ बड़ौदा में तीन और खाते हैं और दिल्ली में भी एक खाता है, लखनऊ में भी एक खाता है। मुलायम सिंह यादव के पास पैतृक संपत्ति यानी सैफई में एक मकान है, इसके अलावा इटावा में एक बंगला है। इटावा में जो बंगला है वो सोलह हजार वर्ग फुट में फैला हुआ है और इसकी कीमत लगभग छह करोड़ रुपए है और उनकी पत्नी के पास भी बंगले हैं जो कि लखनऊ में है। तो ये जानकारी उन्होंने चुनाव आयोग को दी है, अपने हलफनामे में दी है, जिसके आधार पर वो अपने बेटे के कर्जदार बताए जा रहे हैं और संपत्ति उनके पास है।